तो आप भी अपने फोन के फोटो को इस टाइप से कुछ इस टाइप का इडिटिंग करना चाहते हैं पूरा अच्छे तरीके से बैग्राउंड चेंज इडिटिंग तो आप वीडियो को लाश्ट तक देखते रहें चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक लाइक कर दें तो चलिए स्टाट करते हैं वीडियो को तो आपको सबसे पहले अपने बैग्राउंड को ओपेन कर लेना है पीसाट अप्लिकेशन में और यहां से अपने को लोने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको बैठा देना है अपने फोटो को हिसाब से और डन कर देना है और शेप कर लेना है अपने फोटो को और शेयर कर लेना है लाइट रूम अपलिकेशन में तो आपको बैग्राउंड रिमूब फोटो रूम की मदद से कर लेना है तो लाइट रूम अपलिकेशन में औने के बाद सबसे पहले अपने लाइट को एड़ेस्ट करना है कॉंट्रेस्ट को थोड़ा सा बढ़ा देना है और हाइलाइट्स को थोड़ा सा डाउन कर देना है सैडो को इनक्रीज कर देना है और ब्लेक्स को डाउन कर देना है फिर कलर में चलना है मिक्स में चलना है और रेट का सेंचुरेशन थोड़ा सा डाउन कर देना है लुम्नेस क को चूच कर लेना है और इसका सेंचुरेशन कुछ इतना रखना है इसका लूम्नियस को डाउन कर देना है और फिर मिटोन में चलना है यह बला कलर को रख लेना है और इसका सेंचुरेशन कुछ इतना रखना है लूम्नियस को इनक्रीज कर देना है और हाइलाइट्स में भी यह वला color को choose कर लेना है और इसका saturation कुछ इत्ना रखना remedy है luminous के increase कर देना दरन कर देना है कि और पिर masking में आएगे यहां से एक linear gradient लेना है और कुछ पर से इसका light exposure को down कर दरना होट और contrast को increase कर देना है और done कर देना है और फिर से mock scheme में आना है फिर से एक radial gradient बनाना है और कुछ इस type से यहाँ पर लगा देना है और इसका light exposure पोजर increase कर देना है और colors में चलना इसका temperature बढ़ा देना है और done कर देना है और save कर लेना अपने photo को before after color grading देख सकते हैं आपको background और png का link description में मिल जाएगा